क्या होगा अगर एसकार्ट के गॉर्ड फंडर थौर और पगवान विश्णों के छठे अतार और महादेब के शेश्य प्रिगुवंची पर्शुराम के बीच जें फाइट हो जाए तो कौन जीतेगा और इन दोनों में से जादा पावफुल कौन है एसकार्ट के गॉर्ड फ सुपर पावफुल और सुपर डिस्ट्रक्ट्टिव से ऐक और बहुत ही कम ऐसे गावफुली स्टेव के बात करें तो परशुुराम ब्गवान विश्रों के छठे अव्दार भूंन पहले रामित आ पर बाद पंच उनका नाम ओन Himself ने एक दिव्धिय घुलाडी थी जिसे परशु भी कहा जाता है जिसके बाद उनका नाम राम से परशु राम पड़ा जिसका मतलब था कुलाडी और राम या कुलाडी के साथ राम भगवान परशुराम चिरन जीवी यानि इमोर्टल है जो कि रामायन के टाइम पर भी थे जब राम ने शिवजी का धनुश तोड़ा था महाबारत के टाइम पर वो भीश्म द्रोनचारे और करण के गुरू थे और कल्यू के अंत में भी अपेर होंगे जब भगवान भीश् जो परशुराम भगवान शिव से मिलने जा रहे थी तो गनेश ने रोकने की कोशिश कि जिसके बाद परशुराम इतना जादा गुसा हो गए कि उन दोनों के बीच में योद्ध हो गया और इस फाइट के दौरान परशुराम ने भगवान गनेश का एक दान तोड़ दिया और इसी की बाद भगवान गनेश का नाम एक दंत पड़ा भगवान परशुराम ने कठोर गोर तबस्या करके हर उस फैपन को आसिल कर लिया था जो रतिदेव के पास थी और इसी दोरान उने एक उलाड़ी यानी परशो भी मिला जो कि भगवान शिव का था परशुराम भ भगवान शिव के माथे पर एक सकार तक को क्रियेट कर दिया था जिसे भगवान शिव ने अपने शिश्ची के शौरी के रूप में स्विकार गया और इस काट का निशान आज भी महादेव के माथे पर है जिसके बाद भगवान परशुराम ने महादेव की गुरु दक्ष उने अरा दिया था और सिर्फ एक एक्जेम्पल के लिए मैं तुमें बता दूं कि महाभारत के महाविनाशी यूद में कॉर्वों के पास रिफ 11 अक्षोनी और पांटबों के पास रिफ 7 अक्षोनी से ना थी मतलब अगर उस फाइट में भगवान परशुराम भाग लेते तो यह यूद कई दिनों के बजाए कुछी घंटू या एक गंटे से भी कम टाइम में खतम हो जाता भगवान परशुराम ने पूरे 21 पार पूरी धर्दी को शत्रिय मुक्त करके उसे जीता था और इसी बचा से जब हो सीदा माता के सुएंबर में भी के थे तो सभी राजा सिर्फ उने देख कर ही सहम गये थे भगवान परशुराम मन की गती से चल सकते थे उनके पास हर्ट टाइब की अस्त्र शस्त्र भी थे और वो हर्ट टाइब की फाइटिंग टेक्निक में एक्सपर्ट थे भगवान परशुराम के पास परशुर, शेव, दनुष, त्रिशू, सुधर्शन, चक्र और प्रह्मास्व जैसी वैबन्स भी थी जो कि अपने तपोवल से पूरे उनिवर्स को एक ही सैकंड में डिस्ट्रॉई कर सकते थे तो यह थी परशुराम की पावर्स, और परशुराम की पावर्स को अच्छी से चैन लेने के बात, अब बात करें थार के और जानने की कोशिश करते हैं कि आखरी थार के टना पावफुल है तो Thoric Asgardian God है, जो थी Odin का बेटा और पूरे Nori Arms का Protector है Thoric God है, इसलिए उसके पास बहुत सारी Godly Powers भी है बात करें कुछ पेसिक पावर्स की है, तो Thor के पास Godly Strength, Speed, Staminar, Ability of Light जासी भी पावर्स है और Godly Strength को तो सुपरियमें स्टैंड से बिल्कुल भी Compare मत करना है, क्योंकि इन दोनों में बहुत जादा डिफ्रेंस है Thor के पास Super Ealing भी है, और उसकी Age बहुत ही Slowly बढ़ती है, इसलिए उपिछले 1000 सालों से जिन्दा है और अगली 1000 सालों तक भी जिन्दा रहेगा और Age के साथ उसकी Powers और भी बढ़ती जा रही है Thor God of Thunder है, इसलिए उसकी Powers Thunders related है, जिसमें वेदर को Control कर सकता है, Lightning Strike कर सकता है और उसका Use करके बहुत ही Powerful Lightning Attacks भी कर सकता है Thor के पास Inverse के सबसे Strong Oro Metal से बने हुए Mionir और Strong Breaker जैसी Weapons भी है, जो कि बहुत ही जादा Powerful है और Immortal Beings तक को केल कर सकती है Thor बहुत ही जादा एड़िडेबल है और बड़े से बड़ा Energy Blast पे उसका कुछ नहीं भी गार सकते है, जो कि अपने Strong Breaker को बनाने के लिए New Drone Star की Concentrated Energy Beam को भी Survive कर चुका है और अपने Strong Breaker से 96 P.T. Zones की Powers को ब्रेक करके Thanos का सीना चीर चुका है त्वेधी Thor की Powers और Thor और परश्विराम की Powers को अच्छे से जान लेने के बाद अब बात के लेते हैं Fight Comparison के और जानने की कोशिश करते हैं कि इन दोनों में से जादा Powerful कौन है और फाइट होने पर कौन जीतेगा तो God of Thunder Thor बहुत ही Powerful Character है जो की और इनका बेटा और पूरे नौरी आम्स का Protector है जबकि दूसी तरह परश्विराम भगवान विश्णों के छठे अफ्तार और महादेव के शेश्य हैं जिनके पास बहुत सारी दिवे शक्तियां अस्त्र और शास्त्र भी थे Thor अपनी Full Strand के साथ परश्विराम पर अटैक करेगा पर परश्विराम बहुत ही जादा डूरेबल थे जो की मन की गती से चल सकते थे और उनके पास बहुत सारी दिवे शक्तियां भी थी इसलिए हो Thor के किसी भी सूपर पाववफल अटैक को इसली डॉज जाए सर्वाइव क अटैक में किसी व्यक्ति के साथ सार पूरे के पूरे प्लैनेट को डिस्टॉई कर सकती थी Thor पावफल तो बहुत है पर वो इम्मोर्टल नहीं है और वो भी एक दिन मरे का जिस तरह से ओर दिन मरे थे जबकि दूसी तरह बगवान परश्विराम चिरन जीवी हैं जो कि संस कार के अंद तक चीफित रहेंगे थार बहुत ही पावफल क्रैक्टर है पर वोगवान परश्विराम ने सुरु गुरू दक्षना के लिए लाकों मार शक्तिशाली असरों को कुछ ही गंटों में मार डाला था और पूरे 21 पार सभी शत्रियों का बहुत करके पूरी दुनि मेटनर होंगे और फाइट में जाहें जो भी हो इंदियान जीतेंगे बगवान पर शुरामें बाकिया आपके साफ से इस वाइट क्यों क्या पॉस्पिल्टीज हो सकती है और नेक्स्ट वीडियो की इस टॉपिक को बनाने जिए कमेंट करके जरू बताना ऐसे अमेजिन वी झाल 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 झाल